नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है वैम्पायर हब डॉट कॉम के ऑफिशियल Youtube Channel पे और मैं हूं आपका दोस्त अनुराग। दोस्तों कैसे हो? फाइनली मैं आ गई अपनी वीडियो के साथ। इसमें हम बात करने वाले हैं एक नहीं, दो नहीं, टोटल तीन वैकेंसीज के बारे में। और दोस्तों आज की तीसरी वैकेंसीज काफ़ी कमाल की है। ये वैकेंसी रेलवे से आई है और यहाँ पे सीधी भर्ती होगी दिव्यांगों की। कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, कोई इंटरव्यू नहीं होगा और फॉर्म फीस तो सारे ही वैकेंसीज में बिल्कुल फ्री है। दोस्तों इसके लिए दसवीं पास अप्लाई कर सकते हैं, बारहवीं पास अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं और आईटीआई पास भी अप्लाई कर सकते हैं। दसवीं पास को सैलरी मिलती है इक्कीस हज़ार सात सौ की, बारहवीं पास को मिलती है तीस हज़ार रुपये की और ग्रेजुएट को मिलती है चालीस हज़ार रुपये की। आईटीआई का स्पेसिफाइड नहीं है। दोस्तों इन वैकेंसीज़ के लिए ऑल इंडिया से लोग अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहे किसी भी स्टेट में रहते हो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों देर किस बात की है, चलिए हम जानते हैं तीनों वैकेंसीज़ के डिटेल्स वन बाय वन अपनी वेबसाइट पे चलकर। आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों दिव्यांगों के लिए आज की पहली वैकेंसी आई है दिल्ली Cantonment Board के डिपार्टमेंट से। इसके लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल या फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे पोस्ट है जूनियर क्लर्क के। इसके लिए सैलरी आपको मिल जाएगी इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ की। और यहाँ पे आयु सीमा मांगी गई है फिजिकली हैंडीकैप्ड पीपल के लिए इक्कीस से चालीस साल और इसके लिए बारहवीं पास अप्लाई करेंगे, साथ ही टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे सिलेक्शन बेस्ड है रिटन एग्जाम इंटरव्यू पर। जॉब लोकेशन रहेगा दिल्ली। इस वैकेंसी का फॉर्म भरना चालू है, आप इस वैकेंसी का फॉर्म भर सकते हो। इसका लास्ट डेट है तेरह जनवरी 2023 और फॉर्म भरना है ऑनलाइन मोड में, आपको लिंक मिल जाएगा पहले कमेंट में, साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। दोस्तों अगली वैकेंसी की बात करें तो आज की दूसरी वैकेंसी आई है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन से, यानी कि ISRO के डिपार्टमेंट से। और यहाँ पे एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन है। कौन अप्लाई करेंगे तो ऑल इंडिया से लोग अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन भी रहेगा पूरे भारत में। अगर हम बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स की तो दोस्तों यहाँ पर असिस्टेंट के पोस्ट हैं, जूनियर पर्सनल असिस्टेंट के पोस्ट हैं, अपर डिवीजन क्लर्क यूडीसी व स्टीनोग्राफर के पोस्ट हैं। और यहाँ पे टोटल वैकेंसीज कितनी है फिजिकली हैंडीकैप्ड पीपल के लिए, तो यहाँ पे टोटल वैकेंसीज है उनतीस फिजिकली हैंडीकैप्ड पीपल के लिए। और इसके लिए O H, V H, H H और ए एच टी वाले अप्लाई करेंगे। सैलरी मिलेगी पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ की। यहाँ पे आयु सीमा मांगी गई है मैक्सिमम अड़तीस साल। और इसके लिए कौन अप्लाई करेंगे तो इस वैकेंसी के लिए कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं, B A, B com, B S C, B tech apply कर सकते हैं। साथ ही कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, या फिर अगर आपने डिप्लोमा किया है कॉमर्शियल सेक्रेटेरिएट प्रैक्टिस में तो भी अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपने डिप्लोमा किया है स्टीनोग्राफी में, शॉर्ट हैंड किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों सिलेक्शन यहाँ पे बेस्ड है रिटन एग्जाम इंटरव्यू पर। और इस वैकेंसी का फॉर्म भरना चालू है, आप इस वैकेंसी का फॉर्म भर सकते हो। इसका लास्ट डेट है नाइन जनवरी 2023 और दोस्तों आपको अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, साथ ही पहले कमेंट में। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े और आपको तीसरी वैकेंसी के बारे में बताएं, उससे पहले आज का क्विज क्वेश्चन है, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शंस हैं लखनऊ, वाराणसी, कोयम्बटूर या फिर अहमदाबाद। अपनी जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें। चलिए हम जानते हैं रेलवे की वैकेंसी के डिटेल्स। दोस्तों आज की लास्ट वैकेंसी आई है साउथ ईस्टर्न रेलवे के डिपार्टमेंट से और इसके लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल या फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे पोस्ट है ट्रेड अप्रेंटिस के। दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट हैं, मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ पे आपको fitter, turner, electrician, welder, gas and electric, mechanic diesel, machinist, painter, refrigerator and AC mechanic, electronics and mechanic, cable jointer, crane operator, carpenter, wireman, winder, lineman, trimmer, MMTM, forger and heat treater के पोस्ट हैं। और यहाँ पे टोटल वैकेंसी जो फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए है वो आपको है 55 और इसके लिए अप्लाई करेंगे आईटीआई पास वाले। सिलेक्शन बेस्ड होगा, मेरिट पे, कोई भी एग्जाम नहीं होगा, कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। सैलरी आपको स्पेसिफाइड नहीं है, यहाँ पे बताया नहीं गया है। और यहाँ पे आयु सीमा मांगी गई है फिजिकली हैंडीकैप्ड पीपल के लिए 15 से 34 साल। जॉब लोकेशन रहेगा इस केस में वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, झारखंड। और इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है 2 फरवरी, फॉर्म भरना चालू है। दोस्तों अप्लाई करने का मोड ऑनलाइन है और इन तीनों वैकेंसीज का फॉर्म भरने का लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, साथ ही पहले कमेंट में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही दिव्यांगों के जॉब्स के बारे में जानने के लिए हमारा नया दिव्यांग का स्पेशली चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको मिल जाएगा पहले कमेंट में, साथ ही सारे वैकेंसीज को अप्लाई करने का भी लिंक मिल जाएगा पहले कमेंट में। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।